क्या कभी आपने ये सोचा कि Ben 10 Ultimate Aliens के लास्ट एपिसोड में Azmuth ने Ben को न्यू Omnitrix ही क्यों दिया? Azmuth चाहता तो एक न्यू अल्टीमेट्रिक्स भी दे सकता था Ben को। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर Azmuth ने Omnitrix क्यों दिया, अल्टीमेट्रिक्स को क्यों नहीं दिया। तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखते रहना, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। अब Ben 10 Ultimate Aliens के लास्ट एपिसोड में हमें देखने को मिला था कि Azmuth आता है और Azmuth जो है वो Ben से अल्टीमेट्रिक्स को ले लेता है। अल्टीमेट्रिक्स को लेने के बाद Azmuth बोलता है कि तुम अपने कलाई देखो, और वहाँ पर हमें एक न्यू Omnitrix को दिखाया जाता है जो कि हमें बहुत अलग Omnitrix देखने को मिला। Azmuth ने वहाँ पर कहा था कि छः साल लगे हैं Azmuth को ये Omnitrix को बनाने में, और हमें वो Omnitrix Ben 10 Omniverse में देखने को मिला, जहाँ पर वो जो Omnitrix है वो सबसे बेहतर Omnitrix था। अब यहाँ पर हम लोग अपने क्वेश्चन पर आते हैं कि आखिर Azmuth ने Omnitrix ही क्यों दिया, अल्टीमेट्रिक्स को क्यों नहीं दिया। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि Azmuth को अल्टीमेट एलियंस बिल्कुल भी पसंद नहीं थे। जितने भी हमें अल्टीमेट एलियंस दिखाए गए हैं, जैसे कि ultimate Webik, ultimate Swarmfire, ultimate Humungousaur, जितने भी अल्टीमेट एलियंस हमें दिखाए गए हैं Azmuth को वह एलियंस बिल्कुल पसंद नहीं है। और ये हमें थोड़ा सा हिंट मिला था अल्टीमेट सेक्रीफाइस एपिसोड में, जब अल्टीमेट एलियंस जो है वो जिंदा हो जाते हैं तो वहाँ पर Azmuth को आना पड़ा था और Azmuth ने उन एलियंस को किसी और प्लेनेट में जाके छोड़ दिया था। तो वहाँ पर Azmuth को अल्टीमेट एलियंस बिल्कुल पसंद नहीं था। और यहाँ पर दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि आप लोगों ने देखा होगा कि वहाँ पर जब Azmuth ने न्यू Omnitrix पर काम कर रहा था तब वहाँ पर एल्पिडो ने Omnitrix को चुरा लिया था। आपको याद होगा Ben 10 एलियन फोर्स का लास्ट एपिसोड, जहां पर Azmuth जो है वो एक न्यू Omnitrix या फिर अल्टीमेट्रिक्स ही बना रहा था, तो वहां पर जो एल्पिडो है उसने चुरा लिया था और एल्पिडो ने अल्टीमेट्रिक्स बना दिया था, जहां पर वो नॉर्मल एलियंस को भी इवॉल्व करके दिखा रहा था। तो यहाँ पर ऐसा हुआ होगा कि Azmuth को ये लगा होगा कि मैंने जो जो चीज़ सोचा था न्यू Omnitrix को लेकर वह चीज़ें तो अब चोरी हो चुकी हैं, क्योंकि एल्पिडो ने उस टाइम चोरी कर लिया था। और Ben ने जब अल्टीमेट्रिक्स को ले लिया था एल्पिडो से, तब वहाँ पर जो अल्टीमेट्रिक्स है वो पूरी तरीके से बना नहीं था, बहुत ज़्यादा ग्लिचेस थे। तो यहाँ पर Azmuth को ये लगा कि शायद उनकी मेहनत बेकार हो चुका है, तो वहाँ पर Azmuth ने एक न्यू Omnitrix ही बनाया, क्योंकि गाइस Azmuth को ये बात पता था कि जो हमारे इवॉल्व फॉर्म होते हैं, अल्टीमेट एलियंस होते हैं, वो बिल्कुल भी सही नहीं है, उससे Ben को बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो देखो थोड़ा सा दर्द तो होता ही है, क्योंकि नॉर्मल जो एलियन बना है उसका भी इवॉल्व करके अगर कोई बना रहा है चीज़ तो वहाँ पर थोड़ा सा दर्द होता होगा Ben को। और गाइस मैं आपको ये बात बता दूं कि Azmuth नहीं चाहता था ये बात कि अल्टीमेट एलियंस हावी हो जाए Ben के ऊपर, क्योंकि नॉर्मल जो एलियन होते हैं वो नहीं हावी हो सकते हैं, पर जो इवॉल्व होते हैं, जो बहुत ज़्यादा इवॉल्व होकर बनाती है अल्टीमेट्रिक्स, वो बहुत ज़्यादा डेंजरस होते हैं। एक बार तो हमें देखने को भी मिला था अल्टीमेट सेक्रीफाइस एपिसोड में कि वहाँ पर जो अल्टीमेट एलियंस थे वो Ben के ऊपर हावी हो गए थे और Ben को बहुत ज़्यादा चोट पहुंचाने की कोशिश कर रहे थे।
तो Azmuth को ये कहीं ना कहीं डर था कि अगर वो अल्टीमेट्रिक्स को पूरी तरीके से बना भी लेगा तो कुछ ग्लिचेस के कारण वहाँ पर अल्टीमेट एलियंस कुछ ऐसा कर सकते हैं जिससे कि Ben को हानि हो जाएगा और वहाँ पर Ben नहीं सह पाएगा उस चीज़ को। तो इसीलिए वहाँ पर Azmuth ने सोच समझ कर एक न्यू Omnitrix दिया जहाँ पर कुछ न्यू एलियंस को भी ऐड कर दिया वहाँ पर, और वहाँ पर अल्टीमेट्रिक्स को पूरी तरीके से हटा दिया Azmuth ने। इसीलिए हमें Ben 10 ओमनिवर्स में Ben अल्टीमेट एलियंस का यूज करते नहीं दिख रहा था। पर एल्पिडो वहां भी एक चुल करता है और वहां पर भी वो फिर से अल्टीमेट्रिक्स को बना लेता है और वहां पर एल्पिडो जो अल्टीमेट्रिक्स को बनाता है वो और ज़्यादा इनहेंस अल्टीमेट्रिक्स होता है, मतलब कि इवॉल्व के भी इवॉल्व फॉर्म हमें थोड़े से दिखाए जाते हैं उस अल्टीमेट्रिक्स में। तो ये गाइस पूरा का पूरा कहानी था कि आखिर Azmuth ने न्यू Omnitrix क्यों दिया, अल्टीमेट्रिक्स को क्यों नहीं दिया। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे comment करके बताना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।